Hey everyone, welcome to my channel, my name is Priya Dukra and I'm back again with another video. आज किस वीडियो में मैं लिकर आई हूँ आपके लिए दो free certificates आपको मिलेंगे Government of India की तरफ से जहाँ पे एक मैं आपको Cyber Security पे लेके दिखाने वाली हूँ और एक मैं आपको प्रोवाइड करूँगी Computer Programming पे सो यही दो certificates आज की इस वीडियो में हम लेने वाले हैं बस आपसे यही request करूँगी इस वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा ताकि आपको भी पता चल सके किस तरह से ही certification लेने हैं कोई आपको doubt ना रहे सो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले जैसे कि आप लोग जानते हैं मैं हर बार आपसे request करती हूँ अगर अभी तक आपने मेरे चानल को subscribe नहीं किया है प्लीज फड़ा फड़ जाके उसे subscribe कर लीजे तो इसी तरह की वीडियो की डीटेल मैं आपके लिए डेली बेसिस पर लेकर आती हूँ जहां पर हम free courses, certification, scholarship, internship, jobs के बारे में updates जो है वो discuss करते हैं अब चलते हैं हमारे उस platform की दरफ जहां पर हमारे पास जो है ये pre certificate आने वाला है so first आपके पास यहां पर आएगा e safety intellect a cyber security awareness quiz लाँच किया गया है इसमें आप देख सकते हैं cyber security से related आपको ये quiz में लेगा instructions दी गई है इस instruction में दिखा गया है कि quiz में 20 questions रहेंगे हर एक question compulsory रहने वाला है total आपका quiz जो है 100 marks का रहेगा हर एक question 5 marks का जो है वो weightage cover करता है यहाँ पर कोई negative marking नहीं होने वाली है इनके से अगर आपको correct answers नहीं भी दे पाते है और at the end जब आप 50% से जादर score कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर जो है वो certificate प्रोवाइड कर दिया जाएगा basically किन की तरफ से यह organized किया गया है Department of Computer Science, VBMS Shri Damodhar College of Commerce and Economics गवा की तरफ से यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे आपके पास description दी गई है अगर मैं details की बात करो email id, full name, title, profession आप से पूछा गया है कि आपका profession क्या है और आप अपना address यहाँ पर दे सकते हैं और whatsapp number आपको यहाँ पर देना है नीचे आपके पास आपका quiz start हो जाएगा so 20 questions है आज मैं आपको यह 20 के 20 questions clear करके दिखाऊंगी तो आप मेरे साथ बने रहे हैं वीडियो के साथ साहे आप साथ साथ में वीडियो pause करके देख सकते हैं या आप screenshot ले सकते हैं for future purposes so चलिए शुरू करते हैं quiz को quiz खतम होने के बाद हम certificate देखेंगे उसके बाद हम second quiz की तरफ चलेंगे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारा quiz कंप्लीट हो चुका है और मेरी certification के लिए भी यहाँ पे आप देख सकते हैं score आप देखिए 100 आउट और 100 आया that means आप इस certification मिलने वाली है तो जो mail आईडिया अपने हाँ पर प्रोवाइट के होगी यूसी में आपका certificate भी आजाएगा certification का sample में दिखा देती हूँ कुछ इस तरह का आपको मिलने वाला है और ये certificate को आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं आपने social media handles में use कीजे share कर सकते हैं आप और अगर आप share करते हैं social media handles में do not forget to tag me also because I am also available in all the social media platforms link आपको नीचे description पर मिल जाएगा second quiz की दरफ चलते हैं so second quiz आपको यहाँ पर प्रोवाइट किया जा रहा है unit 2 operating system पर आपको यह basically quiz रहने वाला है यहाँ पर भी अगर आप e-certificate लेना चाहते हैं at least you have to score 40% और अबव तभी आपको certificate मिलने वाला है so basics of computer के आपके यहाँ पर questions रहेंगे around about 20 questions आपसे पूछे जाने वाले हैं जिनको clear करके आपको e-certificate दे दिया जाएगा so details की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं क्या-के चीज़ें यहाँ पर आपसे पूछी जारी है आपका email ID, phone number, आपका नाम और आपका यहाँ पर address पूछा जा रहा है उसके बाद आप देख सकते जॉब क्या करते हैं आप state, city, country के बारे में आप बता सकते हैं whatsapp number अगर आप नहीं भी देना चाहते हैं it's okay, कोई verify नहीं होने वाला है सर्फ email ID आप यहाँ पर सही-सही दीजे सो एक-एक करके आप अपना quiz यहाँ पर complete कर लीजे उसके बाद आप certification देखेंगे हुआ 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 है आपके यहां पर जो है वो quiz complete हो चुका है certification अब हम देखेंगे so certification आप देख सकते हैं थोड़ा time भी लग सकता है 12 hours और 24 hours के बीच पीच में आपका time लग सकता है अगर आप यहां पर certificate लेना चाहते हैं तो यहां पर आपके पास जो है आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का certificate मिलेगा आपको at the end जब आप यह जो है वो quiz complete कर लेते हैं इसकी detail आपको मेरी website पर मिल जाएगी link आपको नीचे description पर मिल जाएगा so यह दोनो certificate programs ऐसे हैं जो कि अभी live हैं अभी चल रहे हैं आप जाके इन में से certificates ले सकते हैं in case अगर बीच में कोई भी problem आती है दिक्कत आती है certificate नहीं मिलता या quiz बंद हो चुका है so उस case में आप क्या कर सकते हैं patience रखिए wait कीजे within 24 hours आपका जो है वो certificate आपको मिल जाएगा quiz भी live हो जाएगा so आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही पसंद आई हो जाद जाद लाइक और शेर जरूर कीजेगा वाकि मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए thank you so much, have a good day